Welcome to Rajasthan GK training. दोस्तों स्वागत है आप सभी पशु परिचर भर्ती animal attendant भर्ती परीक्षा 2023-24 की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों का Rajasthan Gk Training के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों ये अपना चौथा Rajasthan gk का मॉडल पेपर है जिसमें अपन 50 से अधिक प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे। कैसी चल रही है आप सभी की तैयारी, नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर बताकर जाना। तो चलिए बिना किसी विलंब के आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न आप सबके सामने है कि रोहिल एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। दोस्तों रोहिल एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है, ये यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। रोहिल दोस्तों किसके लिए? यूरेनियम जो खनन है उसके लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट दूसरा प्रश्न है कि 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसने किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान, किसका? संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में जिलों की संख्या जहां जनसंख्या में 2001 से लेकर के 11 के दशक में प्रतिशत दशकीय वृद्धि राज्य की औसत प्रतिशत दशकीय वृद्धि अधिक हुई। यानी कि ऐसे कौन, ऐसे कितने जिले हैं जिनमें 10 सालों में, पिछले 10 सालों में दशकीय वृद्धि मतलब कि औसत से अधिक हुई है। तो इतने जिलों की संख्या आपसे पूछ रहा है तो वो है दोस्तों लगभग 16 जिलों की। ठीक है, कितने? 16 जिलों की। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि राजस्थान में भालुओं का पहला संरक्षित क्षेत्र कौन सा है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राजस्थान में भालुओं का पहला संरक्षित क्षेत्र कौन सा है? क्या सुधा माता है या फिर गोलेलाव है या शाकंभरी या फिर गुड़ा विश्नोइयान? दोस्तों फटाफट से आंसर दीजिए, राजस्थान में भालुओं का पहला संरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो सुधा माता। बिल्कुल सुधा माता राजस्थान में भालुओं का पहला संरक्षित क्षेत्र है। जिस प्रकार से सांबर, सांबर का संरक्षित क्षेत्र कौन सा है? सांबर का संरक्षित क्षेत्र अपने कौन सा है? जैसे ये है अपने सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य, उसी तरह उसी तरह भालुओं का पहला संरक्षित क्षेत्र सुधा माता है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में जनसंख्या घनत्व कितना दर्ज किया गया? दोस्तों जनसंख्या घनत्व बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार वो था 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, मतलब कि 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत आते थे। ठीक है, 2011 की जनगणना के अनुसार। छठा प्रश्न है कि भंवर या फिर भ्रमर माता का मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों भंवर माता का मंदिर अपने आपसे पूछ ले तो आपको बताना छोटी सादड़ी, छोटी सादड़ी, और छोटी सादड़ी कहाँ पे है? पाली जिले में है। ठीक है, कहाँ पे है? पाली जिले में। तो भंवर माता का मंदिर यहीं पर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है साथियों, राजस्थान में ब्लू पोटरी कहाँ की प्रसिद्ध है? बिल्कुल आप सबको पता होगा राजस्थान में ब्लू पोटरी कला कहाँ की प्रसिद्ध है, बिल्कुल जयपुर की है। कहाँ की है? जयपुर की है। जयपुर की है, सवाई जयसिंह सॉरी सवाई मानसिंह के द्वारा लाई गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि नेवरी, नेवरी शरीर के किस अंग में पहनी जाती है? आप सबको पता होगा नेवरी दोस्तों, नेवरी पैरों में पहनी जाती है। किसमें? पैरों में पहने जाने वाला आभूषण है, ठीक है, महिलाओं द्वारा। नेक्स्ट है नवा प्रश्न कि राजस्थान के किस जिले में बाणगंगा नदी बेसिन का सर्वाधिक प्रतिशत भाग स्थित है? तो बाणगंगा नदी आपसे पूछ ले, बाणगंगा नदी आपसे पूछ ले तो आपको क्या बताना है दोस्तों, आपको क्या बताना है? भरतपुर, ठीक है। राजस्थान के किस जिले में बाणगंगा बेसिन का सर्वाधिक प्रतिशत भाग है? तो भरतपुर में है, भरतपुर में है। और ये निकलती कहाँ से है? तो बैराट की पहाड़ियों से निकलती है, बैराट या विराट नगर की पहाड़ियों से निकलती है, ठीक है। लेकिन पहले थोड़े दिन पहले ही बैराट अपने कहाँ पे आता था? जयपुर जिले में आता था, लेकिन अब ये कोटपुतली बहरोड में आने लग गया है, ठीक है। लेकिन इसका जो राइट आंसर है वो भरतपुर, भरतपुर में ज़्यादातर ये बहती है बाणगंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप सबके लिए कि राजस्थान में प्रसिद्ध सोने चांदी की हवेली कहाँ पे स्थित है? बिल्कुल सोने चांदी की हवेली आपसे पूछ सकता है, तो सोने चांदी की हवेली अपने महनसर झुंझुनू में है। कहाँ पे है? महनसर झुंझुनू में है सोने चांदी की हवेली। नेक्स्ट ग्यारह प्रश्न, राजस्थान का अधिकांश उच्चावचीय भाग औसत समुद्र तल से, औसत समुद्र तल से मीटर ऊपर की ओर श्रेणी में आता है। यानी कि राजस्थान का जो अधिकांश जो उच्चावचीय भाग है वो समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर आता है? तो समुद्र तल से 250 से लेकर के 300 मीटर की ऊंचाई पर आता है, ठीक है। 250 से लेकर के 300 मीटर की ऊंचाई पर आता है। नेक्स्ट प्रश्न है और बिल्कुल सरल प्रश्न है कि भरतरी का मेला राजस्थान के किस जिले में भरता है? तो आप सबको पता होना चाहिए राजस्थान में भरतरी का मेला किस जिले में भरता है? बिल्कुल अलवर जिले में भरता है और सरिस्का वन्य जीव जो संरक्षण केंद्र है उसके अंदर भरता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है तेरहवा कि खारवाल जनजाति कौन सी झील से नमक उत्पादन करती है? बिल्कुल दोस्तों खारवाल जो जनजाति है, खारवाल जो जनजाति है प्यारे साथियों, ये अपने पंचपंद्रा झील, पंचपंद्रा कहाँ की? नागौर, नागौर जिले की जो झील है पंचपंद्रा, उससे ये अपने क्या उत्पादित करती है? नमक का उत्पादन करती है। नेक्स्ट है चौदह प्रश्न की बूंदी रियासत के बरड़ किसान आंदोलन का नेता कौन था? बिल्कुल बूंदी रियासत में जो बरड़ किसान आंदोलन का जो नेता था वो था अपने नैनू राम शर्मा। कौन था? नैनू राम शर्मा। बिल्कुल बूंदी रियासत के बरड़ किसान आंदोलन का नेता कौन था? नैनू राम शर्मा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है साथियों कि डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना, डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसके प्रयासों से हुई थी? अगर आपने प्रजामंडल को सही ढंग से पढ़ रखा है तो आपको सबको पता होगा कि डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसके प्रयासों से हुई थी? बिल्कुल भोगीलाल पांड्या के प्रयासों से हुई थी।
नेक्स्ट प्रश्न है कि वी एस लिग्नाइट ताप ऊर्जा स्टेशन बीकानेर में किस जगह स्थित है? तो वी एस लिग्नाइट ताप ऊर्जा स्टेशन बीकानेर में दोस्तों, वी एस लिग्नाइट ताप ऊर्जा ताप ऊर्जा स्टेशन बीकानेर में दोस्तों, बीकानेर में अपने गुरहा में है। कहाँ पे है? गुरहा बीकानेर में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजस्थान में उन्नीस सौ पिचासी में यूनेस्को द्वारा सबसे पहले किसको विश्व प्राकृतिक धरोहर सूची में सम्मिलित किया था? विश्व प्राकृतिक धरोहर सूची में किसको सम्मिलित किया था उन्नीस सौ पिचासी में सबसे पहले? तो ये किया था दोस्तों, ये अपने किया था केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान को, ठीक है, केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान को किया था, ठीक है, केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान को किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है कि चांदी के आभूषणों की तारकशी के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? जो चांदी की आभूषणों की जो तारकशी होती है उसके लिए राजस्थान का, उसके लिए राजस्थान का नाथ द्वारा प्रसिद्ध है दोस्तों। और नाथ द्वारा कहाँ पे है? बिल्कुल राजसमंद जिले में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है कि उच्च उस समुच्चय को चुनिए जिसमें सभी शहरों में सवाई जयसिंह द्वारा वैधशालाएं बनाई गई थी। बिल्कुल, तो सवाई जयसिंह के द्वारा जयपुर, जयपुर के अलावा दोस्तों, जयपुर के अलावा अपने मथुरा, उज्जैन, दिल्ली और बनारस में, ठीक है, मथुरा, उज्जैन, दिल्ली और बनारस में, मथुरा, उज्जैन, दिल्ली और बनारस में क्या बनाई गई थी? वैधशालाएं बनाई गई थी, ठीक है, किसके द्वारा? सवाई जयसिंह के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है और इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि लसाड़िया का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो लसाड़िया का पठार आपसे पूछ ले तो आपको बताना है उदयपुर में है दोस्तों। कहाँ पे है? उदयपुर में। वेरी गुड दोस्तों, उदयपुर में, वेरी गुड, ठीक है। नेक्स्ट है कि परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले प्रथम राजस्थानी कौन थे? बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि परमवीर चक्र से, परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले प्रथम राजस्थानी थे दोस्तों पीरू सिंह। कौन थे? पीरू सिंह, ठीक है, पीरू सिंह थे। कौन थे? पीरू सिंह। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, कीर्ति स्तंभ, बिल्कुल कीर्ति स्तंभ यानी कि विजय स्तंभ, विजय स्तंभ कह दीजिए या फिर कीर्ति स्तंभ कह दीजिए कि टूटे हुए भाग का पुनर्निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ के जो टूट गया था वो भाग, उसका जो पुनर्निर्माण करवाने वाले शासक थे वो थे राणा स्वरूप सिंह। कौन थे? राणा स्वरूप सिंह। अगला है कि आहड़ सभ्यता का उत्खनन कार्य उन्नीस सौ तिरपन में सर्वप्रथम किसके निर्देशन में हुआ था? तो आहड़ सभ्यता का जो उत्खनन कार्य था दोस्तों, आहड़ का जो अक्षय कीर्ति व्यास के, अक्षय कीर्ति व्यास के, अक्षय कीर्ति व्यास के निर्देशन में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि राजस्थान में बाला किला कहाँ पे अवस्थित है? यानी कि राजस्थान में बाला किला स्थल कहाँ अवस्थित है? बिल्कुल दोस्तों अलवर जिले में है, बिल्कुल अलवर जिले में है। और अलवर जिले से संबंधित दो प्रश्न तो पूछ लिए गए, ठीक है। चलिए अलवर जिले में है, एक तो भर्तृहरि संबंधित और एक बाला किला से संबंधित। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, कि निम्नांकित में से 20वीं शताब्दी में सर्वाधिक तापमान अंकित किया गया था। तो 20वीं शताब्दी में सर्वाधिक तापमान किस जिले का अंकित किया गया था? यानी कि निम्नांकित में से 20वीं शताब्दी में सर्वाधिक तापमान किस जिले का अंकित किया गया था? बिल्कुल आप विश्वास नहीं करोगे, अलवर जिले का किया गया था। किस जिले का? अलवर जिले का 20वीं शताब्दी में सर्वाधिक तापमान अंकित किया जा चुका है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों आप सभी के लिए, सभी के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि जिला एवं जिला एवं राजस्थान सरकार के वन विभाग द्वारा जारी शुभंकरों के त्रुटिपूर्ण युग को पहचानिए। तो त्रुटिपूर्ण युग यानी कि इनमें से कौन सा गलत है? तो अलवर का बाघ दे रखा है, ये पहला ही गलत आ गया। अलवर का तो सांबर आएगा, अलवर का तो सांबर आएगा, भरतपुर का सारस या क्रेन सही है, जालोर का भालू सही है, भीलवाड़े का मोर सही, ठीक है। लेकिन अलवर का बाघ की जगह क्या आएगा? सारस आएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है कि राजस्थान में कोयला आधारित प्रथम विद्युत उत्पादक तापीय विद्युत संयंत्र कहाँ पे है? तो राजस्थान में कोयला आधारित प्रथम विद्युत उत्पादक तापीय विद्युत संयंत्र कहाँ पे है दोस्तों? ये अपने कोटा सुपर ताप विद्युत केंद्र है। कौन सा है? कोटा सुपर ताप विद्युत केंद्र है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि कृष्णा कुमारी किस राज्य की राजकुमारी थी? बिल्कुल कृष्णा कुमारी दोस्तों अपने मेवाड़ मेवाड़ राज्य की राजकुमारी थी, मेवाड़ राज्य की राजकुमारी थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि मरु महोत्सव, मरु महोत्सव किस पर्यटक सर्किट का महत्वपूर्ण कार्यक्रम है? तो मरु महोत्सव दोस्तों पर्यटक सर्किट के बारे में अपन ने पहले भी बात की थी। तो मरु महोत्सव अपने किस पर्यटक सर्किट का महत्वपूर्ण कार्यक्रम है? तो ये अपने मरु का है, मरु प्रदेश का, ठीक है, मरु प्रदेश में जिसमें अपने जैसलमेर शामिल है, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? बिल्कुल रबी की फसल भी आपसे पूछ सकता है, खरीफ की फसल भी आपसे पूछ सकता है। तो रबी की फसल में तो गेहूं इसमें इंपॉर्टेंट आ जाएगा, ठीक है, गेहूं रबी की फसल है। नेक्स्ट है कि दादू जी के पार्थिव दादू जी के पार्थिव शरीर को किस स्थान पर समाधि दी गई थी? तो दादू जी के जो पार्थिव जो पार्थिव जो शरीर था उसको किस स्थान पर समाधि दी गई थी दोस्तों? ये दी गई थी दादू खोल बैराना में। कहाँ पे? दादू खोल बैराना में इनके पार्थिव शरीर की क्या दी गई थी? समाधि दी गई थी, ठीक है। जो दादू पंथ के जो दादू पंथ के जो वो थे संस्थापक थे वो दादू जी, ठीक है, उनकी समाधि की बात हो रही है। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि कौन सी मृदा, कौन सी मृदा स्वजोत के लिए जानी जाती है? यानी कि ऐसी कौन सी मृदा है जो स्वजोत के लिए जानी जाती है, यानी कि अपन को वहाँ पे हल चलाने की जरूरत नहीं है, वो खुद ब खुद ही ऐसी प्रतीत होती है जैसे वो खुद ब खुद ही वहाँ उस खेत में क्या हो, जुताई हो चुकी हो, ठीक है। तो स्वजोत के लिए दोस्तों अपने काली मृदा मानी जाती है, ठीक है, काली मृदा मानी जाती है स्वजोत के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि राजस्थान की आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार सितंबर 2021 तक राज्य में संगठित क्षेत्र यानी कि सार्वजनिक एवं निजी के स्थानों या संस्थानों में कितने लोगों को निर्या नियोजित किया गया था? तो राजस्थान की आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार सितंबर 2021 तक राज्य में संगठित क्षेत्र के संस्थानों में कितने लोगों का नियोजित यानी कि कितने लोगों को नियोजित किया गया था? तो ये दोस्तों किया गया था लगभग 14.11 लाख। तो इससे, इस प्रश्न से आपको कोई लेना देना नहीं है, ये थोड़ा आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि किस परियोजना का उद्देश्य ग्रामीण स्तर की आधारभूत सुविधा की मॉनिटरिंग करना है। बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि किस परियोजना का उद्देश्य ग्रामीण स्तर की आधारभूत सुविधाओं की मॉनिटरिंग करना है। तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा ई ग्राम स्वराज। कौन सी है? ई ग्राम स्वराज योजना के तहत। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न अपना कि राजस्थान के सरकारी विद्यालयों में मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना के तहत दुग्ध वितरण किया जाता है। तो कितना यानी कि कित, यानी कि कितने, कहाँ से लेकर के कहाँ तक के विद्यार्थियों को, क्या 1 से लेकर 9वीं तक या फिर 5 से 10वीं तक या फिर 1 से लेकर 8वीं तक या फिर 5 से लेकर के 8वीं तक। तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा साथियों ये 1 से लेकर के 8वीं तक के विद्यार्थियों के लिए, ठीक है, यानी कि प्राथमिक विद्यालय में, ठीक है। चलिए उच्च प्राथमिक विद्यालय में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना लागू है। तो मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना दोस्तों अपने 1 मई 2021 से लागू है। किससे? 1 मई 2021 से लागू। इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछ सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत नवीन उद्यमों की स्थापना हेतु कितनी राशि तक का अनुमोदन ऋण उपलब्ध कराया जाता है? तो मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत नवीन उद्यमों की स्थापना हेतु कितनी राशि का अनुमानित ऋण उपलब्ध कराया जाता है? तो ये कराया जाता है दोस्तों, ये अपने 10 करोड़ तक का ऋण अनुमोदित किया कराया जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है साथियों, नेक्स्ट प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है कि योजना जिसमें राजस्थान सरकार द्वारा कृषिगत कार्य करते हुए दुर्घटनाग्रस्त होने पर 2 लाख रुपए तक की सहायता प्रदान सहायता का प्रावधान किया गया है, वह योजना कौन सी है? तो यानी कि ऐसी कौन सी योजना है जो राजस्थान सरकार की जिसमें अगर कोई व्यक्ति कृषि करते हुए दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है तो उसको 2 लाख रुपए तक की सहायता दी जाती है। तो वो योजना है राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि जागृति जागृति बैक टू वर्क योजना का नोडल विभाग है, यानी कि जागृति बैक टू वर्क योजना का जो नोडल विभाग है वो कौन सा है? तो जागृति बैक टू वर्क योजना का जो नोडल विभाग आपसे पूछ ले तो आपको बताना है महिला अधिकारिता निर्देशालय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना से, यानी कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो राजस्थान के अंदर इंदिरा गांधी शहरी गारंटी रोजगार योजना दोस्तों ये अपने कब प्रारंभ हुई थी? बिल्कुल 9 सितंबर 2022 को प्रारंभ हुई थी, ठीक है। चलिए अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि केसरबाग वन्य जीव क्षेत्र कहाँ पे स्थित है? तो केसरबाग वन्य जीव क्षेत्र आपसे पूछ ली तो आपको बताना है धौलपुर में है, ठीक है। चलिए अगला है कि बागोर साहिब एक ऐतिहासिक गुरुद्वारा है जहाँ श्री गुरु श्री गुरु गोविंद सिंह जी अपनी पंजाब यात्रा के समय रुके थे, यह स्थित है। तो ये बागोर साहिब ये कहाँ पे है? तो बागोर साहिब दोस्तों अपने भीलवाड़ा में है, ठीक है, कहाँ पे? भीलवाड़ा में। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि कुंभलगढ़ महोत्सव 2022 के दौरान पंडित विश्व मोहन भट्ट ने कौन सी प्रस्तुति दी थी? तो कुंभलगढ़ महोत्सव 2022 में के दौरान जब विश्व जो पंडित विश्व मोहन भट्ट थे उन्होंने कौन सी प्रस्तुति दी थी? तो ये मोहन वीणा की प्रस्तुति दी थी, मोहन वीणा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों अगला कि राजस्थान में कितने कृषि विज्ञान केंद्र है? तो राजस्थान में अब तक दोस्तों 45 कृषि विज्ञान केंद्र हैं और एक दो की घोषणा भी हो चुकी है, ठीक है। ई संजीवनी संजी ई संजीवनी संबंधित है दोस्तों, ई संजीवनी दोस्तों ये अपने टेली कम्युनिकेशन से संबंधित है, टेली कम्युनिकेशन से संबंधित है। अगला है कि निम्नलिखित में से किस रोल बॉल के क्षेत्र में गुरु वशिष्ठ पुरस्कार 2017-18 प्रदान किया गया था? तो किसे किया गया था रोल बॉल के क्षेत्र में? तो रोल बॉल के क्षेत्र में रमेश सिंह को किया गया था। अपने राजस्थान से संबंधित हैं सारे प्रश्न, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि शहर को ग्रेनाइट का शहर कहा जाता है? तो ग्रेनाइट शहर के नाम से दोस्तों, ग्रेनाइट सिटी के नाम से अपने जालोर को जाना जाता है। किसको? जालोर को। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजस्थान में ऑपरेशन खुशी जो हाल ही में खबरों में था निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो राजस्थान में ऑपरेशन खुशी दोस्तों लापता बच्चों को परिवार से मिलाने से संबंधित था। नेक्स्ट प्रश्न है कि जिस शैक्षिक सैटेलाइट द्वारा पूरे भारत में शैक्षिक कार्यक्रम को बढ़ावा दिया जाता है उसका क्या नाम है? तो उस सैटेलाइट का नाम है दोस्तों, उस सैटेलाइट का नाम एजुसेट है। कौन सी है? एजुसेट। और अंतिम दो प्रश्न है कि स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान पंचायत अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? तो स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान पंचायत अधिनियम दोस्तों, राजस्थान पंचायत अधिनियम आपसे पूछ ले तो आपको बताना है उन्नीस सौ तिरपन में अधिनियमित किया गया था। और अंतिम प्रश्न है दोस्तों, अंतिम प्रश्न है कैसी लगी आपकी वीडियो, नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर बता कर जाना। तो अंतिम प्रश्न है कि एशियाई युवा एथलेटिक्स 2022 में भाग लेने वाले सिद्धार्थ चौधरी किस एथलेटिक इवेंट से जुड़े हैं? तो दोस्तों सिद्धार्थ चौधरी हैं वो दोस्तों अपने गोला फेंक इवेंट से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो 50 प्रश्नों में से इक्यावन प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही हुए नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर बताकर जाना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू, धन्यवाद।